सात हज़ार जो बीज लगे हुए हैं उसमें अगर एक पौधा आपको पाँच के जी फल देता है तो आप देखते हैं बड़ा बड़ा फल होता है उसमें। अगर पाँच के जी फल देता है तो आपको सात हज़ार से पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका पैंतीस हज़ार किलो हो जाएगा। पैंतीस हज़ार किलो को अगर आप दस से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो तीन लाख पचास हज़ार रुपये आपको सत्तर दिन में देने फसल है ये पैसा देने वाली। सभी किसान साथियों को हमारा नमस्कार। किसान भाइयों, आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Awadh live kheti। किसान भाइयों, आज मैं तरबूज की फसल के बारे में बात करने वाला हूं और आपको शुरू से अंत तक जानकारी देने वाला हूं कि आपको तरबूज की फसल कैसे करनी है। तो किसान भाइयों, वीडियो को शुरू करने से पहले जो चैनल पर नए हैं और पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ऑल के बटन को दबा लें और इसी के साथ मुझे Instagram पे फॉलो कर लें ताकि कोई मेरी नई वीडियो आए तो उन्हें मिल सके और वो Instagram पे मुझे मैसेज भी कर सकते हैं किसी खेती से रिलेटेड जानकारी के बारे में। तो किसान भाइयों, तरबूज की फसल कब लगानी है उसके बारे में हम बात करते हैं कि तरबूज से आप कितना मुनाफा कमा सकते हैं, इस पे बात करेंगे। खेत की तैयारी कैसे करनी है उस पे बात करेंगे, बीमारियों के बारे में बात करेंगे, इन सब पॉइंट्स पे हम बात करेंगे और प्रॉफिट कितना होने वाला है उस पर भी बात करेंगे। तो किसान भाइयों, तरबूज जो लगाना है आपको, खेत की तैयारी जो आपको करनी है, मैं वो एक एकड़ के बारे में आपको पूरा विश्लेषण बताने वाला हूं। खेत की तैयारी के लिए सबसे पहले आपको तीन बाह कल्टीवेटर से अच्छे से जुताई करनी है और उसके बाद खेत को दो से तीन दिन के लिए आपको छोड़ देना है। इससे क्या फ़ायदा होने वाला, जो खेत में नमी होगी उसके माध्यम से जो घासें निकलती हैं वो सूख जाएंगी और जो खेत की उर्वरा शक्ति होगी वो भी बढ़ेगी आपकी। तो किसान भाइयों, ये करने के बाद जब आपका खेत जो है जुताई करवा देते हैं, जो दो तीन दिन बीत जाता है तो फिर आपको तीन बार रोटावेटर से जुताई करवानी है। अब कल्टीवेटर से और रोटावेटर की जुताई करवाने के बीच का जो डिफरेंस है उसमें आपको कम से कम एक एकड़ में छः ट्राली गोबर की खाद डलवानी है। और गोबर की खाद डलवा के आपको छोड़ना नहीं है कि दो दिन के लिए छोड़ दें खेत, तीन दिन के लिए छोड़ दें, नहीं, धूप नहीं लगनी चाहिए उसमें। उसको क्या है, तुरंत आपको रोटावेटर से जुताई करवा देनी है। और जुताई ऐसी होनी चाहिए कि ढोले नहीं होनी चाहिए खेत में, खेत में ढेले नहीं निकलने होने चाहिए, ऐसी जुताई आपको करवानी है किसान भाइयों। जब आपकी जुताई हो जाए, प्रॉपर तरीके से खेत रेडी हो जाए, तब ये बीज जो लगाया जाता है उस पर हम बात करते हैं। लगाने का समय जो होता है सबसे अच्छा, जब लोग लगाते हैं तो फरवरी का महीना सबसे अच्छा माना जाता है। लेकिन कुछ जगहों पे लोग क्या करते हैं कि नर्सरी तैयार करके जो है पौधे को लगाते हैं, लेकिन जो ठंड वाले प्रदेश होते हैं वहाँ पे संभव नहीं हो पाता है। कुछ जगह ठंड कम होती है तो वो जनवरी में भी प्रिपरेशन शुरू कर देते हैं, लेकिन फरवरी का महीना जो होता है वो सबसे बेस्ट माना जाता है।
किसान भाइयों, ये जो फसल है वो सत्तर दिन की फसल है। किसान भाइयों, सत्तर दिन में एक भारी रकम आपको देने वाला है, एक एकड़ में काफ़ी अच्छा मुनाफा आपको देने वाला है। किसान भाइयों, इसी के साथ आपको खाद वगैरह जो इसमें डालनी है तो आप यूरिया, पोटास, डाई, जिंक जो भी चीज़ आप प्रयोग करना चाहते हैं अपनी दुकान से संपर्क करके आप उसमें डाल। अब किसान भाइयों, खेत आपका तैयार हो गया तो बात कर लेता हूं कि जो इसमें बेड प्रिपरेशन होती है, जैसे मेरे पीछे देख रहे हैं मेरे तरबूज की फसल है, इसमें जो बेड बना हुआ मैंने इसमें जो है बेड जो बनवाया खुद के माध्यम से मैंने बनवाया है। ये जो बेड बना है मैंने लेबर लगवा के, आप वीडियो में देख सकते हैं कि कैसे ये बेड जो है मारा जा रहा है, आप ध्यान से देखिए वीडियो में कैसे मारा जा रहा है। तो मैंने जो है इसके माध्यम से मैंने इसको जो मरवाया है, ये मेरा इक्यासी इंच नाप के बना हुआ है, मैंने इसको जो है मरवाया। इसमें जो मल्चिंग लगी हुई है दोनों साइड से मुझे मल्चिंग बिछानी पड़ी है, लेकिन जो आप मशीन से मरवाएंगे वो चार फीट के आसपास का होता है, वो जो है मशीन जो है उसमें सेट होती है, उसी हिसाब से जो है वो तैयार करते हैं खेत। अब इसमें हम बात कर लेते हैं कि मल्चिंग के क्या फ़ायदे होते हैं। तो किसान भाइयों, धूप जो लगती है खेत में, उसके माध्यम से कुछ तो घासें सूख जाती हैं, लेकिन कुछ ऐसी घासें होती हैं जो फिर से पानी पाने के बाद उगना शुरू हो जाती हैं। उसकी रोक के लिए जो है मल्चिंग लगाई जाती है। और जो खाद वगैरह होती है, जो हम इसकी कटिंग करते हैं, जहाँ बीज बोया जाता है, उसी पौधे के पास से होकर निकलती है, तो पौधे में ग्रोथ जो होती है वो काफ़ी अच्छी मात्रा में होती है किसान भाइयों। तो मल्चिंग जो लगाई जाती है इसके लिए लगाई जाती है। अब हम किसान भाइयों बात कर लेते हैं जो हमारी बीज से बीज की दूरी होती है, हम जो है एक से डेढ़ फुट जो है इसकी बीज से बीज की जो दूरी है वो उसे रख सकते हैं। किसान भाइयों, एक चीज़ हम बात करने वाले उस पर भी मैं आपको वीडियो दूंगा कि ये जो पॉलीथीन की कटाई करनी है उसके लिए मैंने एक देसी जुगाड़ बना के रखा है, उस पर भी वीडियो जल्दी आपको मिलने वाली है, तो वो भी आप अपने घर पर बनवा सकते हैं। किसान भाइयों, बीज की बुआई सपोज that आप पंद्रह फरवरी को करते हैं, बीज की आपकी प्रॉपर तरीके से बुआई हो गई, अब आपके पौधे जो है निकलना शुरू हो गए। अब जो पंद्रह तारीख को आपने बुआई की है और पंद्रह मार्च एक महीना, पंद्रह मार्च से पंद्रह अप्रैल दो महीना, यानी अप्रैल के लास्ट वीक में आपकी हार्वेस्टिंग किसान भाइयों शुरू हो जाएगी। अब मैं बात कर ले तो एक बेड़ एक एकड़ में जो बीज लगने वाला है वो कितना लगे। एक एकड़ में जो हमारा किसान भाइयों बीज लगेगा वो सात हजार बीज लगने वाला है किसान भाइयों, सात हजार पौधा आपका लगेगा किसान भाइयों। तो आप सात हजार पौधे जब आप लगा देंगे, आपकी ग्रोथ जब हो जाएगी, जब आपकी हार्वेस्टिंग शुरू होगी किसान भाइयों, तो हार्वेस्टिंग के हिसाब से मैं उस टाइप का उस टाइम जो होता है, मुझे लगता है रोजा वगैरह का टाइम होता है, रेट बहुत कम मिलेगा तो आपको दस रुपये मिलेगा, लेकिन उस टाइम रेट जो मिलता है सत्रह से अट्ठारह रुपये जो है ऊपर नीचे होके आप।
तो आपको मिल ही जाए।
किसान भाइयों, एक एकड़ में सात हज़ार जो बीज लगे हुए हैं उसमें अगर एक पौधा आपको पाँच के जी फल देता है, तो आप देखते हैं बड़ा बड़ा फल होता है उसमें, अगर पाँच के जी फल देता है तो आपको सात हज़ार से पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका पैंतीस हज़ार किलो हो जाएगा। पैंतीस हज़ार किलो को अगर आप दस से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो तीन लाख पचास हजार रुपये आपको सत्तर दिन में देने फसल है, ये पैसा देने वाली। तो किसान भाइयों, इस फसल को आप कर सकते हैं। एक चीज़ ध्यान में आपको रखना है, जिस फसल में पैसा ज़्यादा लगता है उसमें मुनाफा ज़्यादा होती है, जिस फसल में रिस्क ज़्यादा होती है उसमें मुनाफा ज़्यादा होता है। ये ज़रूर आपको देना, ध्यान देना होगा। तो अभी टाइम है, अभी आप जो है तरबूज की फसल करके एक अच्छा मुनाफा आप कमा सकते हैं। किसान भाइयों, अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और मिलते हैं नई और अच्छी वीडियो लेकर। तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।